सिर्फ 30,000 डाउन पेमिन्ट देके, ले जा सकते हैं, ये टाटा एसी सिप, सिर्फ 50,000 में मिलेगा कमर्शल कार्ज. प्रेस कीजी, तो चलिए सुरू करते हैं, ये इंट्रेस्टिंग वीडियो. तो ये है टाटा एसी सिप, बेहत है अच्छा कंडिशन में है, ये 2016 का रेजिस्ट्रेशन है, बॉडी का कंडिशन बेहत है अच्छा है, एंजिन भी सील्ड है, ये सिर्फ 1,00,000 किलोमेटर रणिंग हुआ है, तो इसका आस्किंग प्राइस है, सिर्फ 1,69,000 ओनली, नेगोश केट भी हो जाएगा, और EMI फसिलिटी भी अवेलिबल है, सिर्फ 60,000 डाउन पेमिन देके, ले जा सकते हैं, तो ये है सुप्रो मिनी ट्रॉक, इसका बोडी बिलकुल नया कंडिशन का है, इंटीरिया भी नीट अन क्लीन होके राखा है, बोडी में कोई भी डैंट नहीं ल सुप्रो मिनी ट्रॉक का आस्किंग प्राइस है, सिर्फ 3,69,000 ये प्राइस नेगोशियेट भी हो जाएगा, और EMI फसिलिटी भी अवेलिबल है, तो अभी लेके जाए ये सुप्रो मिनी ट्रॉक, तो अगेन ये है Tata ACE-X, बेहत है अच्छी कंडिशन में है, ये 2014 का रेज इंजिन भी सील है, ये सिर्फ 71,000 किलोमेटर रॉनिंग हुआ है, तो इसका आस्किंग प्राइस है, सिर्फ 2,50,000 ये नेगोशियेट भी हो जाएगा, और EMI फसिलिटी भी अवेलिबल है, सिर्फ 70,000 डाउन पेमिन देके ले जा सकते हैं, ये Tata ACE-EX तो ये है AC Mega, ब्राइंड न्यू कंडिशन, ये 2016 का रेजिस्ट्रेशन हुए, बोडी बिलकुल नया है, इंजिन भी अच्छा है, तो इसका आस्किंग प्राइस है, सिर्फ 2,49,000, नेगोशियेट भी हो जाएगा, और EMI फसिलिटी भी अवेलिबल है, तो अभी लेके जाए AC Mega, तो आग्या है Tata AC Mega, बेहत है अच्छा कंडिशन में है, ये 2016 का रेजिस्ट्रेशन है, बोडी का कंडिशन बेहत है अच्छा है, एंजिन भी सील्ड है, ये सिर्फ, ओनली 28,000 किलोमेटर रनिंग हुआ है, तो इसका आस्किंग प्राइस है, सिर्फ 2,39,000 नेगोशियेट भी हो जाएगा, और EMI फसिलिटी भी अवेलिबल है, सिर्फ 60,000 डाउन पेमिन देके, ले जा सकते हैं, तो ये है Tata AC, बेहत है अच्छी कंडिशन में ही, ये 2016 का रेजिस्ट्रेशन है, बोडी बेहत अच्छा है, इंजिन भी सील है, तो इसका आस्किंग प्राइस है, सिर् भी अवेलिबल है, सिर्फ 50,000 डेके ले जा सकते हैं ये Tata Ace, तो ये है Tata Ace, बेहत है अच्छी कंडिशन में ही, ये 2011 का रेजिस्ट्रेशन है, बोडी का कंडिशन भी अच्छा है, इंजिन भी सील है, ये गरी सिर्फ 56,000 किलोमेटर रनिंग हुआ है, तो इसका आस्किंग प और EMI फासिलिटी भी अवेलिबल है, सिर्फ 50,000 डाउन पेइमेंट देके ले जा सकते हैं ये Tata Ace EX, तो अगेन आग्या है Tata Ace Gold, बेहत है अच्छा कंडिशन में है, ये 2019 का रेजिस्ट्रेशन है, बोडी का कंडिशन बेहत है अच्छा है, एंजिन भी सील्ड है, ये सिर्फ और EMI फासिलिटी भी अवेलिबल है, सिर्फ 60,000 डाउन पेइमेंट देके ले जा सकते हैं, ये Tata Ace Gold, तो फिर से आग्या है Tata Ace Zip, बेहत है अच्छा कंडिशन में है, ये 2000 अथर्म का रेजिस्ट्रेशन है, बोडी का कंडिशन बेहत है अच्छा है, एंजिन भी सील्ड है, ये सिर्फ, ओनली 12,000 किलोमेटर रणिंग हुआ है, तो इसका आसकिंग प्राइस है, सिर्फ 1,69,000 ओनली, नेगोशेट भी हो जाएगा, और EMI फासिलिटी भी अवेल है, सिर्फ 60,000 डाउन पेमिन देखे, ले जा सकते है, ये टाटा AC से, टू ये है टाटा सूपर AC मिन्ट, अंटीरियर देखे सकते है, नीट अन क्लीन होके राखा है, बोडी बेहद है नया है, इंजिन भी सील है, ये 2017 का रजिस्ट्रेशन है, पीछे भी देख शकते है, बि 4,49,000 ये प्राइस नेगोशियेट भी हो जाएगा, और EMI फासिलिटी भी अवेलेबल है, तो अभी लेके जाए ये सूपर AC मिन्ट, तो ये है टाटा AC से, बेहत ही न्यू कंडिशन में है, ये 2016 का रेजिस्ट्रेशन है, बोडी का कंडिशन बेहत ही अच्छा है, एंजिन भी न्यू है, ये सिर्फ 69,000 किलोमेटर रणिंग हुआ है, तो इसका आसकिंग प्राइस है, सिर्फ 99,000 ओनली, नेगोशियेट भी हो जाएगा, और EMI फासिलिटी भी अवेलेबल है, सिर्फ 30,000 डाउन पेमिन देके, ले जा सकते हैं, ये टाटा AC से, टू ये हैं बोलेरो पिक अप, इसका बोडी बिलकुल ब्राइंड न्यू कंडिशन का है, इंटीरिया भी नीट अन क्लीन होके राखा है, बोडी में कोई भी टेंट नहीं लगा है, इंजिन भी सील है, ये 2021 का रजिस्ट्रेशन है, बिलकुल अच्छा कंडिशन में ही, तो ये बोलेरो पिक आस्किंग प्राइस है, सिर्फ 7 लाक्स, ये प्राइस नेगोशियेट भी हो जाएगा, और EMI फासिलिटी भी अवेलेबल है, सिर्फ 50,000, डाउन पेमेंट देके ले जा शकते हैं ये बोलेरो पिक अप, तू ऐसे हैं बोहत सारी कमर्शल कार का स्टॉक अवेलेबल है, अपू मोटर कमर्शल का एड्रेस है, हाति लों, मोहल दिनी अली, नौत लखिमपुर, असाम, और कॉंटाक्ट किजिए इस नंबर पर 8011-774025, तू आज के लिए इतना ही फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, आज के लिए बाई-बाई बाई-बाई-बाई-बाई-बाई